Welcome to super fast English academy दोस्तों। आज हम देखिए जो भी रिमेनिंग PQRS TYPE के जो भी क्वेश्चंस हैं उनको आप समझ लीजिएगा, बाकी आप खुद भी प्रैक्टिस करते रहिएगा। इसका देखिए पहला पार्ट आप सबने देखा, बहुत अच्छा लगा। अच्छे का मतलब ये रहा कि आपने काफी ज्यादा प्रैक्टिस किया और आपने कमेंट करके बताया सर काफी ज्यादा हेल्प हुआ, हमको समझ में आने लगा कि एक्चुअल में इनको करते कैसे हैं। आज मैं और भी बताऊंगा आपको आठ दस क्वेश्चंस, तो बहुत ज्यादा रिवीजन हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा मिस स्पेल्ड स्पेलिंग्स जो होती हैं, जैसे चार स्पेलिंग देगा उसमें से एक सही तीन गलत, कैसे फाइंड करेंगे, या फिर ये होता है कि तीन सही होती हैं एक गलत होता है, गलत वाले को वो आइडेंटिफाई करवाना चाहता है, तो इस तरह के क्वेश्चंस भी पेपर में आते हैं, तो मैं उनको भी बता दूंगा, चिंता मत करेगा। यदि आप नए तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अच्छी लगने पर वीडियो वीडियो को मन तन से जरूर लाइक करें। चलिए अब मैं स्टार्ट करता हूँ। देखिएगा ये वाले मैंने चार क्वेश्चंस कल आपको डिस्क्राइब करके बहुत अच्छी तरह से समझाए थे कि इनमें कैसे ट्राई करते हैं, कैसे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करते हैं और बहुत जल्दी आप कैसे कैसे कर सकते हैं। तो फर्स्ट पार्ट देखेंगे तो फायदा, नहीं देखेंगे तो घाटा। अब मैं आगे बात करता हूं। देखो ये वाला, चलो मैं थोड़ा जूम कर लेता हूं अपने क्वेश्चन को। अब मैं इस पर बढ़ जाता हूं और इसमें हम ट्राई करेंगे। अच्छा देखो आंसर जो मैंने हाईलाइट कर दिया, लेकिन आपको हाईलाइट करने का मतलब नहीं है, आपको समझ में भी तो आना चाहिए ये वाला आंसर क्यों है, हमने इस वाले आंसर को ही चुना क्यों, वो समझिएगा आप। मैंने ये कहा था कि आप या तो ऐसा करो कि ये वाला जो सेंटेंस लिख रहा है कि इसके बाद कौन सा आएगा, इन चार में से देखो उसकी स्टार्टिंग जिससे है रही है वही वाला हो जाएगा। और आपको ये समझ में आ गया, जैसे अब मैं आपको बताऊं थोड़ा सा तरीका, जैसे कहीं पर लिख रहा है ड्यू, और आपको पता होगा ड्यू टू एक साथ आता है, ड्यू टू एक साथ आता है यानी की वजह से, ड्यू टू का मतलब क्या होता है, की वजह से, ठीक है ना, तो ये समझ लीजिएगा। तो अब चलिए देखिए क्लाइमेट चेंज ड्यू टू मतलब क्लाइमेट जो है वो किसकी वजह से चेंज हो रहा है, तो आपको पता है ड्यू के बाद आएगा टी टू आता है, तो मुझे इन चार में से वो देखना है जिसके स्टार्टिंग में टू लिख रहा हो। अब थोड़ा मीनिंगफुल भी आपको देखना है कि ऐसा नहीं बस टू देखते ही आपने कलेक्ट जो है you know option को राइट कर दिया, ऐसा आपको नहीं करना है। अब ये समझिएगा, देखो टू राइस प्रोडक्शन भी आ रहा है और टू ग्लोबल वार्मिंग भी आ रहा है। अब इन दोनों में से कौन सा सही है मीनिंग के हिसाब से वो देखना है। मतलब ये हुआ क्लाइमेट चेंज जो है वो ग्लोबल वार्मिंग की वजह से है या फिर राइस प्रोडक्शन की वजह से, बताइए। देखो ग्लोबल वार्मिंग एक बड़ा इश्यू है और आपको पता है क्लाइमेट चेंज जो होता है वो ग्लोबल वार्मिंग की वजह से होता है। तो इसका मतलब है, अब देखो राइस प्रोडक्शन तो हो नहीं सकता क्योंकि यार राइस प्रोडक्शन की वजह से क्लाइमेट चेंज का क्या फर्क पड़ा, ऐसे तो फिर आप राइस है वीट है कोई प्रोडक्शन करेंगे ही नहीं अगर क्लाइमेट पर ही फर्क पड़ जाए तो। तो इस वजह से क्या हो जाएगा कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से क्लाइमेट चेंज पर फर्क पड़ता है। तो इसका मतलब है कि climate change due to global warming, इसका मतलब हुआ कि इसके बाद सबसे पहला जो ऑप्शन इन चार में से वो कौन सा आएगा, एस वाला। तो अब आपको कुछ भी नहीं करना, इन चार जो ऑप्शन है उनमें ये देख लो पहला वाला एस किस में आ रहा है, समझ में आ गया? देखो इसमें आ रहा है मात्र, तो यही हमारा हो जाएगा, बाकी और चेक ही नहीं करना। अब जैसे मान लो दो में होता, यहाँ पर भी ऐसा होता तो क्या करते, तो फिर इन दोनों में फाइट करा देते, फिर हम दूसरे ऑप्शन को भी थोड़ा चेक करते। अगर एक ऑप्शन में आपको जवाब एकदम सही है, आप संतुष्ट हैं, तो आप समझ लीजिएगा कि आपका जो आंसर है वो एकदम सही है। चलो ये हो गया, देखो कितना जल्दी आपने कर लिया, एक ही झटके में कर दिया। अब देखो थोड़ा मैं सेकंड वाला ले लेता हूं, ये ऐसे करके। अब देखो प्रॉब्लम क्या होता है ना, क्वेश्चन की कमी नहीं है, क्वेश्चन बहुत सारे, लेकिन थोड़ा सा you know PDF type करने में थोड़ा वक्त लगता है, इसलिए जबकि मैं फोटो खींच करके यूं ही बहुत जल्दी जल्दी बहुत सारे क्वेश्चंस को करवा सकता हूँ। आप इनको सम, आप बाकी अपने घर पर भी आप खुद ट्राई करिएगा, समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पर देखो वी सर्च्ड एवरीवेयर, समझना वी सर्च्ड, ये सर्च, सर्च स्पेलिंग है, ठीक है। तो अब क्या हो जाएगा, वी सर्च्ड एवरीवेयर। अब ये समझना है कि इन चार में से क्या आएगा। मुझे एक चीज ये पता है, वो क्या पता है, देखो मुझे एक चीज ये समझ में आ रही है कि वी सर्च्ड एवरीवेयर, हमने हर जगह सर्च कर लिया, under the bed and tables, inside the cupboard का मतलब अलमारी, and suitcase, and amongst the magazines and books, but Rohit could not find no trace of his wallet. ये बिल्कुल सही है। देखो मैंने कैसे चेक किया था, मुझे ये पता था कि यार वी सर्च्ड एवरीवेयर मतलब हमने हर जगह सर्च कर लिया, तो अब क्या रहेगा, अब हो क्या गया, मतलब under the bed and table, ये इसका मीनिंग एकदम सही बैठ रहा है, तो इसलिए ये बी वाला एकदम सही हो जाएगा। अच्छा देखो स्टार्टिंग में आपके एस आ रही है आपके हिसाब से, और लास्ट में मुझे ये पता है कि and books but Rohit could not find no, लेकिन रोहित को कुछ नहीं मिला, ट्रेस ऑफ हिज वॉलेट, मतलब उसके वॉलेट का कोई भी अता पता कहीं पर भी कोई निशान नहीं मिला। तो नो के बाद जो जोड़ी बन रही है वो ट्रेस की बन रही है, तो मुझे पता चल गया कि यार लास्ट में आएगा आर, तो ऐसे करके मेरा जो बी वाला है वो उत्तर एकदम सही हो जाएगा। देखो ज्यादा टाइम नहीं लगा, आपने समझ भी लिया कि आपका जो उत्तर है वो कैसे आ रहा है। आप इनको भी ऐड करके देख लिया करो, समझ में आ गया। अब ये मेरे को समझ में आया कि लास्ट में जो आएगा वो आर वाला आएगा, ये कंफर्म है। तो फिर मैंने ज्यादा दिमाग नहीं लगाया, मैंने पीछे भी देखा पीछे क्या आ रहा है, तो पीछे देखा तो मेरे समझ में आ गया पक्का मेरा जो फाइनल है वो बी वाला है। देखो जरूरी नहीं उसका आपको मीनिंग समझ में आ जाए, तो आप कंफ्यूज भी हो सकते हैं। अब बहुत बड़ा लिखा आ गया तीन चार, अब उनमें से आप कैसे पता करेंगे कि कौन सा आएगा। तो एक ही तरीका है कि या तो आप इसके एंड में देखो इसकी इन चार में से कौन सी सेंटेंस की स्टार्ट हो सकती है जो इसके लास्ट में आएगा, या फिर आप इनके जोड़े को इनके जोड़े बना करके चेक कर लो। चलो और बताता हूं, समझ में आएगा।
चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने ले लिया है, ये वाला, द पब्लिक इज इन्फॉर्म्ड. देखो बहुत सिंपल है यार ये तो, आप सबको पता होगा, जब आप नोटिस लिखते हैं तो आपको पता है ना, you know, uh, the students are informed that, आप सबको पता होगा कि इन्फॉर्म्ड के बाद हमेशा दैट आता है, अगर आगे कोई सेंटेंस को जोड़ना है तो। आता है कि नहीं आता? जैसे यू टोल्ड मी दैट, आता है कि नहीं आता? इसी तरह से अब इसके बाद आएगा दैट, तो इन चार में से बताओ दैट कहां आ रहा है? आर वाले में आ रहा है। तो इसका मतलब है मुझे स्टार्टिंग are से चेक करनी है, ये स्टार्टिंग are से नहीं है, ये भी नहीं है, बस ये वाला है। आपका आंसर एकदम सही हो जाएगा, कोई टेंशन नहीं लेगा। समझ में बात आ रहा है कि नहीं आ रहा? तो ये समझ में जब धीरे धीरे समझने लग जाएंगे ना तो आराम से सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। क्लियर है? चलो देखो बहुत जल्दी हमने कर लिया, ज्यादा दिमाग लगाना ही नहीं है आपको। अब बाकी आप आगे भी चेक कर रहे हैं पी एस, अरे जब आपने आर सेलेक्ट कर लिया मतलब आप चाहे इन तीनों को चेक कर लो फिर भी रहेगा तो डी ऑप्शन ही तो रहेगा, तो फिर मतलब क्या पड़ रहा है? हाँ अगर ये होता कि दो ऑप्शन में यहां पर भी आर होता स्टार्टिंग में, तो फिर इन दोनों में हम चेक करते, जैसे मैंने फर्स्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था। अगर समझ में आ रहा है धीरे धीरे तो लाइक करते जाइए, अगर नहीं आ रहा है तो डिसलाइक भी करते जाइएगा। अब मैं थोड़ा आगे बढ़ जाता हूं। देखो पीडीएफ बड़ी मस्त बनाई है मैंने, कलर वलर ताम जाम जोड़ जाड़ करके थोड़ा सा अच्छा लगे, है ना। अब ये समझना, ये लिख रहा है I don't know, मतलब मुझे नहीं पता है। अब ये समझो इन चार में से क्या आ सकता है, चार में से क्या आ सकता है ये आपको समझ लेना है। अब एक बात तो यार मेरे समझ में आ रही है लाला, बात ये आ रही है मुझे समझ में कि यानी मुझे नहीं पता है द एग्जैक्ट रीजंस, मुझे नहीं पता है क्या रीजन, जो वास्तविक क्या रीजन है मुझे पता नहीं है। तो आपको पता है नो का जो ऑब्जेक्ट हो जाएगा वो द एग्जैक्ट रीजंस हो जाएगा। क्लियर बात समझ में आ रही है? अब ये समझिए, चलो मैं आपको एक और तुक्का बताता हूं। देखो सबसे पहले क्यू वाला ऑप्शन आएगा, ये तो क्लियर है क्योंकि हमारा क्यू वाला एकदम सही बन रहा है। अब यार ये बताओ, अच्छा एक और चीज देखिएगा, एक और मैं आपको संतुष्ट करता हूं, टेंशन मत लो। ये वाई है, ये क्या एक कंजंक्शन है ना, I don't know the exact reasons, ये वाई क्या कंजंक्शन है, इंटेरोगेटिव थोड़ी है। लास्ट में देखो कहीं पर भी क्वेश्चन मार्क नहीं है, मतलब ये एक कंजंक्शन है। आपको ये समझ में आ गया होगा कि इनडायरेक्ट जब आप बनाते थे दैट कोई भी कंजंक्शन लग रहा हो तो उसके बाद सेंटेंस स्टार्ट होता है ना, सेंटेंस नेगेटिव भी हो सकता है पॉजिटिव भी, लेकिन सेंटेंस की जो स्टार्टिंग होती है वो बताओ वो किससे होती है, सब्जेक्ट से होती है ना। इसका मतलब ये हुआ कि बाय के बाद जो भी इन तीन में से आएगा वो आएगा जिसकी शुरुआत सब्जेक्ट से हो रही हो। अब ये बताना, ये तो पहला आएगा, ये हमें पता है। अबाउट ये सब्जेक्ट होता है क्या? नहीं होता तो ये नहीं आएगा। ऑफ सब्जेक्ट होता है क्या? ये नहीं होता। ही होता है, देखो ये सेंटेंस भी है पूरा, तो इसका मतलब हमारे समझ में एक बुद्धि खोपड़ी में आ गया कि भाई क्यू के बाद जो आएगा वो एस आएगा। क्या आएगा क्यू के बाद? एस आएगा। तो मेरा पहले ही क्यू मैंने सेट कर रखा था, तो देखो ये एकदम सही हो गया। ये तो दो गलत हो जाएंगे बेसिकली, वैसे ही गलत हो जाएंगे। अब बताओ I don't know of the whole affair, ये आर वाला हो नहीं सकता इसलिए ये गलत हो जाएगा।
चलिए अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं। अब ये हमारे पास क्वेश्चन और काफी अच्छा क्वेश्चन आपको समझना होगा। देखिए अ हायर परसेंटेज ऑफ, अब ये समझना है इन चार में से क्या आ सकता है। एक बात बताइए आप मुझे, पूछ लूं, ये बताओ a higher percentage of in cold weather आएगा क्या? मतलब कोल्ड वेदर की बहुत हाई परसेंटेज है, ऐसा तो नहीं आ सकता। एंड भी नहीं आ सकता, क्यों? प्रेपोजिशन के बाद प्रेपोजिशन, इसका तो कोई मीनिंग ही नहीं रहेगा ना। ये दो कैंसिल। अब आपके समझ में आ रहा होगा या तो आर या फिर S. Higher percentage of heart failure on Monday then, इसका क्या मतलब रहा? देन यहां तो कोई मीनिंग ही नहीं बैठा रहा। अब देखो हार्ट अटैक्स ये एकदम सही है, यानी कि a higher percentage of heart attacks occur, यानी कि हार्ट अटैक्स के जो you know जो परसेंटेज है वो बहुत ज्यादा हाई है। तो इसका मतलब है सबसे पहले जो ऑप्शन बनेगा वो कौन सा बन सकता है? एस वाला बनेगा। तो एस वाला मेरा सिर्फ बी में, मुझे बाकी कुछ भी चेक नहीं करना। एकदम ये अच्छी वाली बात समझ लीजिए आप, ठीक है। Heart attacks occur in cold weather, ये समझना आपको। आगे देखो और अच्छा क्वेश्चन मैंने ले लिया है। Modern education is bookish, the the harsh reality of life you know imparted in schools and colleges and divorced from the so called liberal education. आगे बात करते हैं, does not help students earn their livelihood. अब ये समझना है कि इन चार में से क्या आ सकता है। इसको मैं आपके लिए दे देता हूं, आप इसको खुद सॉल्व करिएगा, ठीक है। ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, डिफिकल्ट है तो मैं फिर इसमें ऐड क्यों करता। आगे देखो आपके लेवल के हिसाब से ये सिलेक्ट किए हुए ना। आगे देखो न्यू इंडस्ट्रीज इंटरेस्ट सपोर्टेड। अब देखो बहुत सिंपल है, इसका जो लॉजिक है वो बहुत सिंपल है। मतलब नई जो इंडस्ट्रीज हैं वो supported by foreigners, foreigns, foreign मतलब नई इंडस्ट्रीज को सपोर्ट कहां से, किन के द्वारा किया जाता है? विदेशों के द्वारा किया जाता है। अब न्यू इंडस्ट्री इंटरेस्ट यूजली, इसका कोई सेंटेंस नहीं बन रहा है। To their employees at all, इसका कोई मतलब नहीं है। New industries offer better salary, वो तो ठीक है, बेटर सैलरी भी ऑफर बेटर सैलरी भी हो सकता है, लेकिन अब ये समझना है आपको कि यहां पर क्यू वाला ऑप्शन ज्यादा बेटर क्यों है। देखो supported by foreign interest usually सामान्यतः offer better salary to their. अब देखो एक बात तो ये समझ में आ रहा होगा कि ऑफर बेटर सैलरी, आप अगर सैलरी किसी को ऑफर करोगे तो किनको करोगे? एम्प्लॉय को करोगे। इसका मतलब है कि एस के बाद क्या आएगा बताओ? आर आएगा। एस के बाद क्या आएगा? आर आएगा। देखो ये गलत हो गया।
ये गलत हो गया। अब बात हमारे क्यू से स्टार्ट हो रही थी, तो देखो क्यू से स्टार्ट हमारा सिर्फ डी वाला है, तो एस और आर यहाँ पर ये कैंसिल हो जाएँगे। तो ये चीजें आपको धीरे धीरे समझ लेनी है, समझ रहे हो आप, ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगा। आप धीरे धीरे जब एक दूसरे को समझ, जब क्वेश्चंस को समझ लेंगे, पढ़ लेंगे, तो समझ में सारा आ जाता है, ठीक है। To their employees at all, all levels of responsibilities. अब एक बात बताइए, हमें पता है ऑल के बाद जो नाउन आएगा वो कैसा आएगा, प्लूरल आएगा। तो इसका मतलब ऑल के बाद देखो ना तो ये प्लूरल, ना ये प्लूरल, ना ये प्लूरल, बताओ इसका मतलब है कि लास्ट में जो आएगा वो आर आएगा। तो लास्ट में जो आएगा देखो सब में आर आई नहीं रहा, तो वैसे आप चेक कर लो, तो जैसा आप चाहे वैसे चेक कर लो, आपका उत्तर एकदम सही होगा। अब आप मुझे पूरा पता है सेकंडों में आप उत्तर निकाल दोगे। आगे देखो, if he changes his mind, यदि वह अपने माइंड को बदलेगा, we shall know for sure, हमें पूरा बहुत अच्छी तरह से पता चल जाएगा। ये कंडीशनल सेंटेंस है, इफ के साथ प्रेजेंट इंडेफिनिट है, तो आगे वाला सेंटेंस फ्यूचर में चलेगा। तो देखो फ्यूचर में ये हो जाएगा कि अब एक बात बताइए, यहाँ पर अगर हम दूसरा वाला सेंटेंस जोड़ते हैं तो बताओ एंड की जरूरत पड़ती है क्या? नहीं, तो इसका ये फ्यूचर तो खराब हो जाएगा। ये फ्यूचर है नहीं, ये फ्यूचर है नहीं, सिर्फ ये फ्यूचर है, हमें एंड वगैरह नहीं लगाना पड़ता है। तो ये क्या है समझ में आएगा। तो मतलब स्टार्टिंग किससे हो रही है, एस से हो रही है, और एस वाला सिर्फ एक ही है, तो ये गलत, ये गलत, ये गलत। आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। बात समझ में आ रही है नहीं आ रही है? तो ये चीजें जब आप करेंगे तो समझ में आएगा। देखो we shall know for sure that, अब इसके बाद ये दैट क्या है, कंजंक्शन है। कंजंक्शन के बाद क्या चलेगा, एक पूरा सेंटेंस चलेगा जिसमें सब्जेक्ट आ रहा होगा। अब सब्जेक्ट क्या है बताना, एंड कोई सब्जेक्ट थोड़ी है, दा सेम कोई सब्जेक्ट थोड़ी है, रोहित सब्जेक्ट है। तो मुझे ये पता चल गया कि सर जी हाँ एस के बाद क्यू आएगा, तो देखो एस के बाद क्यू आ रहा है, एस के बाद क्यू, ये गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है। तो आप जैसा चाहे मार साहब वैसे देख लेना, आपका आंसर कभी गलत नहीं हो सकता, ठीक है। चलो और देखता हूँ, हाँ अरे अभी तो और, चलो और अच्छे, चलो ये भी करा देता हूँ। आगे देखो अ नंबर ऑफ लिंग्विस्ट्स, मतलब लिंग्विस्ट का मतलब होता है जो भाषाएँ, बहुत ज्यादा भाषाएँ बोलते हैं, भाषाएँ जानते हैं। अ नंबर ऑफ लिंग्विस्ट, अब ये समझना है आपको कि इनमें से कौन सा आ सकता है। जब पढ़ेंगे तो समझ में आने लगेगा। देखो भाई मैंने तो टाइप किए, मैंने नोट किया है, तो मुझे तो पता है ना कि कौन सी जगह कहाँ गलती है, तो मैं तो फट से निकाल देता हूँ। बट आपको क्या, अब जब पढ़ेंगे तो तुम्हारे भी समझ में आ जाएगा। देखो मैंने कैसे लॉजिक निकाला था, ये मैंने, मैंने कहा इसके बाद बाहर में जाने थे क्या आएगा, वो तो मुझे पता है खैर क्या आएगा, लेकिन मैंने एक दूसरा दिमाग तुम्हें समझाने के लिए, मुझे ये पता है कि all of the thousands of, आपने हमेशा ये पढ़ा होगा कि द थाउजेंड्स ऑफ आता है, अगर इसके बाद कोई प्रेपोजिशन आएगा तो वो ऑफ आएगा। तो मैंने सोचा यार इसके बाद प्रेपोजिशन ऑफ आता है, तो मैंने इन चार में देखा तो ऑफ मुझे पहले वाले में मिल गया, तो मेरी बुद्धि ने काम कर दिया, मैं लाला जी ऐसा है, आर के बाद ऑप्शन जो आएगा वो क्यू आएगा, आर के बाद ये समझ में आ रहा है, यानी कि आर के, ये देखो किधर है भाई ये, contest that all of the thousands of लैंग्वेजेस, इसका मतलब है कि आर के बाद क्या आएगा, पी आएगा, सॉरी ये पी वाला ऑप्शन है। तो ये चीज जब आप समझेंगे तो ये क्या हो जाएगा कि इस वाले ऑप्शन के बाद मेरा क्या आ जाएगा, पी आ जाएगा, आर के बाद पी। तो देखो आर के बाद पी इसमें नहीं है, इसमें भी नहीं और इसमें भी नहीं, मेरा उत्तर ये हो गया फटाक से एक ही बार में सेट। ये चीजें आपको धीरे धीरे समझना पड़ेगा, जब आप समझ जाएँगे तो फिर तुमको कोई प्रॉब्लम ही नहीं आएगा। अब एक बात बताओ, लैंग्वेजेस स्पोकन बाय, अब भाषाएँ किसी न किसी आदमियों के द्वारा बोली जाएँगी, तो the world's 5 billion people, अब जैसी बात है पीपल के द्वारा 5 बिलियन पीपलों के द्वारा लैंग्वेज बोली जाती है। अब मेरे समझ में एक और बात आ गई, लाला पी के बाद आएगा क्यू। अब मैं फिर इनमें चेक, इसमें नहीं आ रहा, इसमें नहीं आ रहा, इसमें नहीं, मतलब कुल मिलाकर के कैसे भी आप चेक कर लो आपका उत्तर बी होगा। ठीक है, आप चाहे इनको जोड़ जाड़ के जोड़ा बना लो या फिर इसके बाद देख लो, आप कैसे भी कर लो। देखो अभी आपको पता है कि यूट्यूब पर एयरफोर्स से, देखो एयरफोर्स में आते ही आता है, नेवी के प्रैक्टिस सेटों में आप देख सकते हैं इसे, लेकिन पेपर में नेवी वाले एग्जाम में बहुत कम प्रायोरिटी होता है, लेकिन आ गए तो कैसे करेंगे समझ लो, एयरफोर्स में तो आता ही आता है। अब ये देखेगा India is a democratic country, ठीक है, इंडिया एक डेमोक्रेटिक कंट्री है। ये वाला बहुत सिंपल है, जब आप इसे पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा। देखो अब ये समझना कि कैसे आएगा, कि मैंने, मैं इसे ऐसे समझाता हूं कि देखिए ओके, यहां पर एक चीज ओके समझ में आ गया, मैंने ये समझा था। देखो ये लिख रहा ना at the hand of, hands of our representatives, our representatives, ये प्लूरल है ना, और मुझे पता था हु जो है वो एक कंजंक्शन है, और हु के बाद जो आने वाली वर्ब है ये कैसी है, प्लूरल है ना। तो जबकि कभी हु के बाद अगर प्लूरल वर्ब आ रही है और हु एक कंजंक्शन है, तो हु से पहले जो नाउन आएगा सर जी वो भी प्लूरल रहा होगा। तो मेरे समझ में एक बात आया कि पॉलिटिकल गेम कौन खेल सकता है, रिप्रेजेंटेटिव्स खेल सकते हैं, इलेक्शन तो खेल नहीं सकता है ना, मौकरी नहीं खेल सकता, तो आदमी है ना रिप्रेजेंटेटिव्स, कार्यकर्ता, तो रिप्रेजेंटेटिव इसका मतलब है कि पी के बाद जो आएगा वो आर आएगा, आर से पहले क्या आएगा पी, तो पी आर वाला कौन सा है, देखो ए के, ए के, ये गलत, ये भी गलत। अब मेरे समझ में आने लगा कि भाई इसका जरा मतलब देखता हूं। सबसे पहले जो पी ऑप्शन आ रहा है, India is a democratic country at the hands of our representatives who, who play political game, ना ये तो बिल्कुल गलत है। A democratic country at the hand, नहीं ये तो गलत बात है, तो सही कैसे होगा? देखो इंडिया एक डेमोक्रेटिक, डेमोक्रेटिक कंट्री है, लेकिन फ्रीक्वेंटली इलेक्शंस, लेकिन बार-बार जब इलेक्शंस होते हैं तो क्या होता है, मेक it a mockery, ये क्या एक मजाक बना दिया गया है किसका, at the hands of our representatives who play political games at the cost of the nation. तो ये ऐसे धीरे-धीरे करके समझ में आने लगेगा, धीरे-धीरे आएगा, इतना जल्दी भी नहीं आ सकता, क्योंकि इसके लिए ग्रामर का नॉलेज जरूरी है, तभी तो आप कनेक्ट कर पाएँगे एक दूसरे को।
अब देखो इसमें ग्रामर बहुत जरूरी है, सिंटैक्स वगैरह है ना, आप एक दूसरे को सेंटेंस को अरेंजमेंट, अरेंजमेंट सेंटेंस कैसे करें, ये वो भी टाइप होता है सेंटेंस अरेंजमेंट वाला। अब देखो दोज हु आर, अब ये देखिए आर के बाद आर आ सकता है, नहीं आ सकता, तो देखो बट देखो भाई पी तो आ ही नहीं सकता, ये दो ऑप्शन खत-, खत्म, जय जय गई ना कि। अब ये देखो आर के बाद से फ-, फर्स्ट फॉर्म कभी आती है क्या, इज आर एम के बाद फर्स्ट फॉर्म I N G तो देखी होगी, फर्स्ट फॉर्म नहीं देखा, तो देखो लाला जी क्यू भी हमारा खत्म हो गया, खैर क्यू तो नहीं है। Are and is R M के बाद तुरंत कभी आपने एंड देखा है क्या, नहीं देखा, तो देखो आर भी गलत हो गया, बचा क्या एस वाला। अब इसका मतलब आप देख लीजिएगा एस आएगा, ये देखिएगा those who are in favour of co education, ये एकदम सही है, यानी जो लोग को एजुकेशन के फेवर में हैं, ये तो मामला सर जी ये एकदम बढ़िया चल रहा है, आ रहा है नहीं आ रहा, तो इस ऐसे करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। चलो आगे देखो, ऋतिक चौधरी अभी रो रहे थे, अभी उनको चुप किया था इसलिए बीच में वीडियो को थोड़ा सा रोक दिया था। अब ये देखिएगा Ritwik Chaudhary writing till his, ये डेथ कर लीजिएगा, in, uh, in the early year started writing of the century and continued the mid seventies. अब आपके एक समझ में आ गया होगा, ऋतिक चौधरी स्टार्टेड राइटिंग, ठीक है बेटा, ऋतिक चौधरी ने, अब एक बात बताओ यार, ऋतिक चौधरी के बाद डायरेक्ट कभी आईएनजी आ सकता है क्या? नहीं आ सकता, या तो एज आर एम आता तब आईएनजी आता, लेकिन अगर सब्जेक्ट के बाद अगर इन चार में से मुझे पता चल गया कि भाई सेकंड फॉर्म आ सकती है, पास्ट इंडेफिनिट बन जाएगा ये, तो ऋतिक चौधरी के बाद आर वाला ऑप्शन आएगा, तो आर वाला स्टार्टिंग में कौन सा है, मात्र सी वाला है, तो ये गलत कर दिया, ये भी गलत और ये भी गलत। तो ये चीजें आपको क्या है, जब आप सीखेंगे ना धीरे धीरे तो आपको समझ में आएगा, ठीक है ना। चलो दोस्तों इतना ही इनफ है आज के लिए, और इसके बाद जो रिमेनिंग क्वेश्चंस हैं वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में करवा दूंगा। कुछ आपके टॉपिक्स और बचे हैं, और वीडियो अच्छा लगा है तो आप मन से लाइक करें तो <laughs> अच्छा लगेगा, और चैनल को सब्सक्राइब करके और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा, कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसा लगा, और जो पूछा उसका आप क्वेश्चन का जवाब दीजिए। Thank you so much.